हाई हेलो हो एवरीवन तो बच्छों हमारे वैटल ड्लैयरी के लीर्ष कांसलिंग है वह स्टार्ट हो रही ऩहाँ इसके आप जैसे गयांकि आती इसके जो counseling होती है वो offline होती है दूसी information में आपको इस वीडियो के मादम से देने वाला हूँ इसका cut off क्या जाएगा अल्रेडी मैं बता चुका हूँ कौन सा course के लिए admission होता है यहाँ तो वो है हमारा VVSC and AH इस course के लिए admission होता है जो कि हमारे हाँ पर government college सिर्फ एक ही है जो कि हमारा अंजोरा दुर्ग में है तो उसके लिए मैं आपको dates बता देता हूँ इसके जो registration होते है वो आपको पता है online होते है लेकिन मैंने बार बार बता है counseling offline होती है तो इसके जो online registration स्टार्ट हो रहा है लेकिर अगर आप online registration नहीं करवाते है तो फिर आप counseling पार्टिसिपेट करना चाहते है जो कि offline होती है तो आपको उसके लिए पहले सबसे पहले online registration करा तो online registration की जो हमारी date है जो start हो रहे हमारे online registration वो हमारे start हो रहे है एक अगस्त मतलब यानि आज से और इनसी जो last date है वो बेटा वो है 16 अगस्त आज से लेके 16 अगस्त कौन सी website पर होगा तो मैं आपको बता देता हूँ यहां पर वो है हमारी cgkvmis.cg.nic.in इस website पर ठीक है इस website पर होगे है न और जो हमारे register जो भी candidate यहां पर register करा है यह उनकी जो merit list आईगी 21st अगस्त को आईगी इसमें correction window भी open होगा जो कि आपका 21 अगस्त से लेके 23 अगस्त बीच में होगा उसके बाद फिर एक final list आईगी आपकी क्योंकि आपने यहां पर जो correction किया हो उसका आदार पर आपके list और बनेगी जो की upload होगी इनकी website पर वो होगी 28 अगस्त को उसके बाद आपके इस आदाहर पर जिसन बच्चों ने रिष्टरस में करा है उनके लिए जो offline counseling conduct होगी जो की college में ही होगी सुवह 10 वजे से वो होगी 10 वजे से start होगी 31st अगस्त को होगी ठीक है और यह offline होती है जैसा कि मैंने बताया और उसके बाद 27 सेक्टेंबर को जो भी सेट रहे जाएंगी counseling वाद उसके information आपको दी जाएगी और उसके बाद फिर second round की counseling स्टार्ट होगी ठीक है तो यह चीजा रहे है अगर आपको second round में participate करना है तो आपर online registration कराने जरूरी है वह आप करवा लीजीगा इसकी जो fees होती हो 500 रुपए के आसपास होती है online application fees जो होती हो 500 रुपए के आसपास होती है जो की non refundable होती है और यहापे कौन-कौन से document लगना है तो बहुत मैं जली साब को बता देता हूँ सबसे पहले तो आपको NEET का admit card लगेगा यहापे और उसके साथ scorecard लगेगा दूसरी चीज है आपके पास 10th और 12th की आपकी mark sheet लगेगी यहाँ पर कोई bond नहीं होता है दहान रखेंगे इस चीज का है लेकिन आप जो fees देंगे वो आपकी refund नहीं होगी और उसके बाद आपको domicile certificate देना होगा उसके बाद आपको टीसे और migration देना होगा औ आपको gap certificate भी यहाँ पर देना होगा और आपको आधार कार्ट देना होगा और bank की जो आपकी passport है उसकी आपको तीन फोटोगा भी देनी होगी और तीन passport size फोटो भी देनी होगी इसकी जो fees है अगर आप hostel में नहीं रहना चाहते तो वो है 30,421 रुपए और आपको college मिल जात जब तक के लिए टाटा बाए बाए